हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से तैयारी भी चल रही होगी। सो आज हम करने वाले हैं Monthly MCQ Series का part 12 for the month of November and this is your last part of this month. कल से हम जो है दिसंबर का स्टार्ट करेंगे, ठीक है। सो, अगर आपने इसका प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है पार्ट नंबर 11, तो आई बटन पे आप क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे आपको उससे लिंक, लिंक जो है वीडियो का मिल जाएगा। एंड अगर आप PDF इसकी जो है डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे जो टेलीग्राम लिंक हमने दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी ही PDFs अवेलेबल मिलेंगी, ठीक है। सो चलिए जल्दी से स्टार्ट करेंगे आज का लेक्चर। तो पहला यहाँ पे आपका क्वेश्चन है, the S N P S and P Global Rating Agency has raised the India's GDP growth rate forecast for financial year 2023-2024 to dash percent from 6%. तो जो S and P Global Rating आपकी एजेंसी है, अमेरिकन क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, इन्होंने रिसेंटली इंडिया की जो जीडीपी है फाइनेंशियल ईयर 2023-2024 के लिए इसको बढ़ा दिया है। पहले सिक्स पॉइंट, सिक्स परसेंट यहाँ पे इन्होंने जो है प्रिडिक्शन दी थी, अब इसे बढ़ा के 6.4% इन्होंने कर दिया है। तो आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, it is option number D, ठीक है। इसके अलावा फाइनेंशियल ईयर 2025 की बात करें तो इन्होंने यहाँ पे प्रिडिक्शन अपनी दी है 6.4%, ठीक है। पहले इन्होंने प्रिडिक्शन दिया था 6.9% का, तो ये आपको ध्यान में रखना है, दोनों ही आपको परसेंटेज याद रखनी है, ठीक है। Now next question है, द यूएसए डिक्शनरी पब्लिशर जिसका नाम है Merriam Webster announced dash as a word of the year. तो जैसे कोलिन आपकी कोलिन डिक्शनरी जो है, ठीक है, वो भी अपना वर्ड ऑफ द ईयर निकालती है। इन्होंने यहाँ पे वर्ड ऑफ द ईयर दिया था, कोलिन्स वालों ने ये दिया था आपका एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। वैसे ही यूएसए की जो डिक्शनरी पब्लिशर है मरियम वेबस्टर, इन्होंने भी यहाँ पे अपना वर्ड ऑफ द ईयर दिया है 2023 के लिए, विच इज योर ऑथेंटिक, ठीक है। आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। वहीं पे अगर 2022 की बात की जाए तो इन्होंने यहाँ पे गैस लाइटिंग को अपना वर्ड ऑफ द ईयर बनाया था 2022 में, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, recently November the Andry Rajol-, Andry Rajoelina re-elected as a president of which country for a three year term, third year term, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा it is option number A, that is Madagascar के ही आपके प्रेसिडेंट बने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर की बात भी कर लेते हैं। प्राइम मिनिस्टर कौन है आपके मेडागास्कर के, इनका नाम है क्रिस्टीन लुइस नेटसे, ठीक है। यहाँ पे आप जो है इमेज भी देख सकते हो, यहाँ पे जो एंड्रे रजोलिना है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, the RBI has approved the appointment of a Rajat Kumar Jain as a part time chairman of which among the following payment bank. तो इनमें से कौन से पेमेंट बैंक के रजत कुमार जैन को जो है पार्ट टाइम चेयरमैन बनाया गया है? तो आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा ये फिनो पेमेंट बैंक के जो है पार्ट टाइम चेयरमैन बनाए गए हैं। वहीं पे अगर एमडी एंड सीईओ की बात कर ली जाए तो इस पेमेंट बैंक के एमडी एंड सीईओ आपके हैं ऋषि गुप्ता, जिसे 2000 यहाँ पे इस बैंक को बेसिकली 2017 में स्टैब्लिश किया गया था और इसका हेडक्वार्टर आपका लोकेटेड है मुंबई महाराष्ट्र में। और यहाँ पे आप जो है रजत कुमार जी की यहाँ पे इमेज देख सकते हो, जो बेसिकली आपके फॉर्मर एमडी एंड सीईओ रह चुके हैं Xerox India and Walt Disney के, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। फाइन।
Now next आपका क्वेश्चन है, which country won the Davis Cup 2023 title by defeating the Australia? तो इनमें से कौन सी कंट्री है जिन्होंने 111th edition Davis cup का जीता है, 2023 का जो आपका एडिशन था, ठीक है, तो इसे जीता है इटली ने। फर्स्ट नंबर पे आपका इटली था, इटली के बाद कनाडा आपका सेकंड नंबर पे था एंड थर्ड पे था आपका ऑस्ट्रेलिया। तो ये तीनों कंट्री आपको याद रखनी है, ठीक है। इसके अलावा इटली का जो, इटली का ये आपका डेविस कप का जो टाइटल है ये सेकंड टाइटल है। इससे पहले इटली ने 1976 में पहली बार जो है डेविस कप का टाइटल यहाँ पे जीता था, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा यहाँ पे एक क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे ज्यादा कौन सी कंट्री ने कंट्री ने डेविस कप टाइटल जीता है, तो 32 टाइम्स यूएसए ने यहाँ पे ये टाइटल जीता है, which is followed by Australia. Australia ने यहाँ पे जो है 28 बार, 28 टाइम्स ये टाइटल जीता है, ठीक है। अब यहाँ पे इटली की टीम जो जिसने बेसिकली इस डेविस कप का टाइटल जीता था उसकी टीम का कैप्टन कौन है, it is Filippo Volandri, ठीक है। Now next question है, name the player who won the fifteenth edition of a Formula One Abu Dhabi Grand Prix 2023। तो ये जो आपका चैंपियनशिप हुई थी फॉर्मूला वन की, इसे जीता था मैक्स वेस्टपन ने, जो आपके Belgium and Dutch Formula One racing driver हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ये कौन सी कंपनी के थ्रू या कौन सी कंपनी के लिए रेसिंग करते हैं, तो रेड बुल के लिए रेसिंग करते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखनी है सारी चीजें। Now next question है, which among the following player won the China Master 2023 in men's single title category? तो जो आपका यहाँ पे चाइना मास्टर 2023 हुआ था, November के मंथ में हुआ था, ठीक है, इसमें मेंस सिंगल कैटेगरी में ये आपका चाइना मास्टर जीता था जापान के प्लेयर ने, जिनका नाम है कोडोई कोडाई नाराओका, ठीक है। वहीं पे अदर कैटेगरीज की बात की जाए तो विमेन सिंगल यहाँ पे चाइना के प्लेयर ने जीता था चैन यूफी, मेंस डबल चाइना के प्लेयर ने again Lian Wei Ken and Wang Chang ने। यहाँ पे विमेंस डबल जीता था जापान के प्लेयर ने which is Nami Matsuyama and Chiharu Shida, ठीक है। वहीं पे अगर आपके मिक्स डबल की बात की जाए तो ये अगेन चाइना के प्लेयर ने जीता था Zhen Si Wang and Huang Yang Qing ने, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। Now next आपको क्वेश्चन है, B Sasi Kumar who passed away recently is known for popularising which music musical instrument. तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा जो बी शशि कुमार जी थे ये बेसिकली वॉयलिन जो है वो बजाते थे, ठीक है, ये इंडियन वॉयलिनिस्ट थे एंड साथ में ही आपको नोट करना है ये जो है कर्नाटिक म्यूजिशियन भी थे केरला से। इसके अलावा यहाँ पे अगर अवार्ड की बात की जाए तो इन्हें वॉयलिन सम्राट अवार्ड फ्रॉम कुवैत मिला था 2011 में। केंद्र संगीत नाटक अकादमी अवार्ड इन्हें 2008 में दिया गया था। वहीं पे केरला संगीता आ, संगीता नाटक अकादमी फेलोशिप इन्हें दिया गया था 2002 में। और यहाँ पे आप इनकी इमेज भी देख सकते हो बी शशि कुमार जी की, ठीक है।
Now next question है, the Sharmistha Mukherjee, daughter of Pranab Mukherjee, penned down the biography of a Pranab Mukherjee named Pranab My Father, a Daughter Remembers. Pranab Mukherjee was dash president of India. तो यहाँ पे स्टैटिक क्वेश्चन आपका बन गया है, ठीक है, कि प्रणब मुखर्जी जो है कौन से नंबर के हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बने थे, तो ये आपके थर्टीन नंबर के थे, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, it is option number C, 2012 से लेके 2017 तक ये हमारे प्रेसिडेंट रहे थे, ठीक है। अब इसके अलावा यहाँ पे बुक की बात करें तो ये बुक जो है ये पब्लिश की गई है रूपा पब्लिकेशन द्वारा, ठीक है। किसने इस बुक को लिखा है, इसे लिखा है शर्मिष्ठा मुख-, अ, शर्मिष्ठा मुखर्जी द्वारा, जो आपकी, अ, प्रणब मुखर्जी की बेटी हैं, and she is a Kathak dancer and choreographer, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। साथ में ही ये इंडियन नेशनल कांग्रेस, बेसिकली जो कांग्रेस पार्टी है उसके मेंबर भी हैं ये, ठीक है। नाउ अब प्रणब मुखर्जी को, प्रणब मुखर्जी जो थे उनको पद्म विभूषण और भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। 2008 में इन्हें पद्म विभूषण दिया गया था और 2019 में इन्हें जो है भारत रत्न दिया गया था in the field of public affairs. Fine. Now next question है, the dash edition of a World Sustainable Trans-, Transport Day was observed on 26 November 2023 to recognize the pivotal role of a safe, affordable, accessible and sustainable transport system for all. तो हमने जो है 2023 में 26 नवंबर 2023 को इसका पहला एडिशन ऑब्जर्व किया। तो आंसर आपका हो जाएगा it is first edition. इसके साथ साथ इसे ऑब्जर्व किया था आपका United Nation Department of Economic and Social Affairs, which is UNDESA, in collaboration with the United Nation Regional Economic Commissions, ठीक है। तो इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन मिलकर इसे ऑब्जर्व किया था, जो पहला एडिशन था आपका वर्ल्ड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट डे का, ठीक है। Now next question है, the veteran Gujarati photo journalist जिनका नाम है Jhaveri Lal Dalpatram Mehta recently in November passed away, in which year he was awarded with the Padma Shri award. तो इन्हें जो है पद्मश्री अवार्ड दिया गया था 2018 में, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। इसके अलावा आपको नोट करना है कि 2008 में इन्होंने एक बुक भी रिलीज की थी, पब्लिश की थी अपनी बुक जिसका नाम रखा था फ्लैशबैक, और इसमें इन्होंने जो इनके फोटोग्राफ्स के कलेक्शन थे या आर्टिकल के कलेक्शन थे वो इसमें इन्होंने बनाए, लगाए थे, ठीक है। Now next आपका क्वेश्चन है, which option is correct with respect to the fifth Indo-Pacific Regional Dialogue that was held from 15th to 17th November 2023. पहला आपका यहाँ पे स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि जो फिफ्थ एडिशन हुआ था आपका इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग 2023 का, that was held in New Delhi Delhi with a theme geopolitical impacts upon Indo Pacific maritime trade and connectivity.
नेक्स्ट स्टेटमेंट है जो आपका ये डायलॉग हुआ था IPRD 2023, that was organised by the Indian Navy in collaboration with the National Maritime Foundation as a its knowledge partner. Third statement आपका कह रहा है कि इस डायलॉग में जो वाइस प्रेसिडेंट थे हमारे जगदीप धनखड़ जी, इन्होंने एक बुक रिलीज की थी which was building partnership India and international corporation for maritime security, which is published by National Maritime Foundation. ठीक है, तो यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट्स आपके करेक्ट हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा, option number A, all 1 2 and 3 statements are correct. इसके अलावा यहाँ पे जो नेशनल मैरीटाइम फाउंडेशन है, इस ऑर्गेनाइजेशन ने, इस फाउंडेशन ने यहाँ पे 4 एमओयू साइन किए थे। कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ किए गए हैं ये एमओयू साइन? तो Nepal Institute for International Cooperation and Engagement के साथ, NIICE Nepal. Then Global Centre for Policy and Strategy GLOCEPS, GLOCEPS Kenya. Third आपकी ऑर्गेनाइजेशन है Diplomatic Academy of Vietnam, DAV Vietnam. And last statement, last आपकी ऑर्गेनाइजेशन है TERI, which is the Energy and Resource Institute, जो आपका न्यू दिल्ली, दिल्ली में स्थित है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे बात करते हैं की पॉइंट्स की जो इस डायलॉग से रिलेटेड हैं। जैसे इस डायलॉग का जो आपका इवेंट हुआ था, इस इवेंट में जो निर्मला सीतारमन जी हैं, जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इन्होंने एडिटेड वॉल्यूम जो है जिसका नाम है maritime prospectives maritime security dynamics in Indo Pacific strategies and trends जो है, इसको यहाँ पे रिलीज किया था, which is published by your NMF। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे जो है हमारी यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट है मीनाक्षी लेखी का, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की, इन्होंने भी यहाँ पे बुक रिलीज की थी which is maritime prospectives 2023 approaches to sustainable maritime environment challenges and solutions. Now next जो सर्बानंदा सोनोवाल जी हैं, इन्होंने भी यहाँ पे एक बुक रिलीज की थी ship building trends and rise of Indo Pacific, again it is published by your NMF। ठीक है, then vice admiral ji Ashok Kumar ji जो हैं रिटायर्ड आपके vice admiral national maritime security coordinator, ठीक है, इन्होंने भी यहाँ पे बुक रिलीज की थी which is Gwadar a Chinese Gibraltar, ठीक है, which is authored by the captain Alok Bansal. इसके अलावा जो एडमिरल करमबीर सिंह है, ठीक है, इन्होंने chairman of a National Maritime Foundation, इन्होंने यहाँ पे जो है एक रिपोर्ट रिलीज की थी which is India Vietnam dyadic approach to holistic maritime security in a Indo Pacific. ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ये सारी चीजें यहाँ पे रिलीज की गई थी on occasion of this dialogue. ठीक है, Now next question है, the Union Minister Smriti Zubin Irani recently in November has launched the Anganwadi protocol for Divyang or disabled children. She is a Union Minister of which ministry? So ये कौन से मिनिस्ट्री के यूनियन मिनिस्टर हैं आप सभी को पता है, ये Ministry of Women and Child Development की जो है यूनियन मिनिस्टर हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा यहाँ पे एक और क्वेश्चन जो आपका बन सकता है कि ये जो यहाँ पे प्रोटोकॉल या जो गाइडलाइंस रिलीज की गई हैं वो कौन से साल तक के बच्चों के लिए अप्लाइड होती हैं, ठीक है। तो ये छह साल के बच्चों के लिए अप्लाइड होती हैं। बेसिकली जो प्रोटोकॉल है it provides the guidelines for the anganwadi workers to track and help the children with disabilities up to the age of a six year, ठीक है। तो ये आपको एज यहाँ पे पूछी जा सकती है, तो ये ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। Now next question है, the Ministry of Defence has signed a contract with which among the following company for the procurement and manufacturing of a 16 upgraded super rapid gun mount, ठीक है, S R G M worth rupees two thousand nine hundred fifty six point eight nine crore for Indian Navy. तो यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है उन्होंने कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ 16 upgraded super rapid gun mount के लिए एमओयू साइन किया है? तो आंसर बहुत सिंपल है, it is option number A, Bharat Heavy Electricals Limited के साथ ये जो है एमओयू साइन हुआ है। अब यहाँ पे जो upgraded super rapid gun mount है ये आपका जो अभी रिसेंटली शिप्स हम यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे इंस्टॉल किया जाएगा। साथ में ही जो नए शिप्स बनाए जाएंगे Mazagon Dock and Ship Builders Limited द्वारा and Garden Reach Ship Builders and Engineers द्वारा, तो इन शिप्स में भी ये जो है आपका इंस्टॉल किया जाएगा, ठीक है। इसके साथ साथ बी एच ई एल की बात करें तो स्टैटिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देख लेते हैं इससे रिलेटेड, which is इसके चेयरमैन का मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, इनका नाम है कोपूर सदाशिव मूर्ति एंड इसका हेडक्वार्टर कहाँ लोकेटेड है, न्यू दिल्ली, दिल्ली में, ठीक है। Now next question है, India's first telecom centre of excellence C O E will be established at which Indian Institute of Technology. तो इंडिया का पहला first telecom centre of excellence कौन सी इंस्टीट्यूट में हम जो है एस्टैब्लिश करेंगे? तो आंसर आपका हो जाएगा it is option number D, that is I I T Roorkee. तो बेसिकली जो आई I T Roorkee का आपका यूपी का कैंपस है, सहारनपुर यूपी का कैंपस है, वहाँ पे इसे जो है स्टैब्लिश किया जाएगा। एंड यूपी गवर्नमेंट यहाँ पे फंड रेज कर रही है इसके लिए थर्टी करोड़ का, मतलब यहाँ पे फंड समथिंग अराउंड थर्टी करोड़ का जो है इस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्टैब्लिशमेंट के लिए यूपी गवर्नमेंट यहाँ पे दे रही है, ठीक है। इसके साथ साथ सेंटर गवर्नमेंट का यहाँ पे क्या फोकस है, basically it will focus on connecting the five G technologies and artificial intelligence develop करने के लिए इनोवेटिव डिवाइसेस को, एंड साथ में ही ये इसके लिए ये जो आपका five G, five six G, sorry six G जो है, सिक्स जी टेक्नोलॉजीज के लिए बेस यहाँ पे प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है। Now next question है, the union minister Mansukh Mandaviya जो ministry of health and family welfare के आपके यूनियन मिनिस्टर हैं, इन्होंने रीब्रांड किया है Ayushman Bharat health and wellness centre को एज अ आयुष्मान आरोग्य मंदिर। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, ठीक है, कि Ayushman Bharat health centre, health and wellness centre जो को, जो है इनको रीब्रांड किया गया है एज अ आयुष्मान आरोग्य मंदिर। एंड यहाँ पे इसको <clears throat> यहाँ पे जो फंड है, fund required for renaming the existing facilities have been proposed rupees dash per facility. तो अब जो ये नाम है, इस नाम को चेंज करने में कुछ तो फंड लगेगा, ठीक है। तो अब इस चीज के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट कितना फंड दे रही है, पर फैसिलिटी के लिए इट इज़ रुपीज़ थ्री थाउजेंड, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने एक नई टैगलाइन भी दी है which is आरोग्यम परमम धनम, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे आयुष्मान भारत की बात हो रही है, तो आयुष्मान भारत है क्या? ये एक फ्लैगशिप स्कीम है जिसका मेन एम क्या है कि फ्री हेल्थ केयर सर्विसेज और हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज प्रोवाइड करना, जो हम बेसिकली लो इनकम पर्सन्स हैं इंडिया में, ठीक है। तो ये इसका मेन मोटिव था लॉन्च करने का। अब यहाँ पे इसके अंडर जो है दो चीज़ें हम देखते हैं। एक तो हो गया हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर, जिसका काम क्या होता है, प्रोवाइड करना प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विसेज को, ठीक है। इसके अलावा जो नेक्स्ट आपका इसके अंडर आती है स्कीम प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसका काम क्या होता है कि हेल्थ इंश्योरेंस यहाँ पे प्रोवाइड करना, ठीक है, पाँच लाख तक का लो इनकम अर्नर्स को या लो इनकम पर्सन्स को, ठीक है। Now next आपका क्वेश्चन है, which among the following statement is correct with respect to the 203rd meeting of a SEBI that was held in Mumbai, Maharashtra. तो in month of November SEBI की 203rd मीटिंग हुई थी, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड सारे हमारे पॉइंट्स हैं, तो हमें यहाँ पे बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला स्टेटमेंट है SEBI board introduces flexibility of a social stock exchange in order to give the boost to fund raising by not for profit organisation NPOs on the SSE social stock exchanges, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या कह रहा है, SEBI reduces minimum issue size from rupees one crore to rupees fifty lakh for public issuance of a zero coupon zero principal instruments. Third statement कह रहा है SEBI has approved to reduce minimum application size from rupees two lakh to rupees ten thousand for a public issuance of a zero coupon zero principal by NPO, which is your not for profit organization on a social stock exchange. तो यहाँ पे आपके सारे ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, ठीक है, जो से-, सेबी ने यहाँ पे, आ, इस मीटिंग में लिए हैं डिसीजन, ठीक है। तो आंसर है आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, option number E, all one two and three statements are correct. अब इससे जुड़े हुए आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और देख लेते हैं, which is SEBI plans to introduce same day, that is T plus O, T plus 0 settlement by March 2024 and instantaneously settlement by 2025. तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका स्टेटमेंट है SEBI board approved amendment of REITs, ठीक है, that is real estate investment trust regulation 2014 को यहाँ पे अमेंड किया गया है, चेंज यहाँ पे किया गया है in order to create a regulatory framework for facilitation of a small medium REITs, ठीक है। Now next statement है कि सेबी ने यहाँ पे अप्रूवल दिया है to an to the amendment of a SEBI alternative investment funds regulation 2012 को, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, it is to protecting the interest of a investor in a alternative investment fund, ठीक है। नेक्स्ट आपका स्टेटमेंट है SEBI introduce a regulatory framework for index provider. तो यहाँ पे इंडेक्स प्रोवाइडर्स के लिए भी सेबी ने जो है रेगुलेटरी फ्रेमवर्क यहाँ पे आपका दिया है, ठीक है, जिसका मेन एम क्या है कि इंट्रोड्यूस करना transparency and accountability in a government and administration of a financial regulation जो सिक्योरिटी मार्केट में है, ठीक है। I hope ये क्लियर होगा आपको।
Now next is In November 2023, the IRDAI has formed a 11-member task force to examine the impact of a digital personal data protection, that is DPD, DPDP Act of 2023 on the insurance sector. The task force is chaired by whom? तो यहाँ पे 11 मेंबर की टास्क फोर्स बनाई गई है IRDAI के द्वारा, ताकि जो आपका digital personal data protection act है 2023 का, इससे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है इसे एग्जामिन करने के लिए। अब इसके चेयरपर्सन कौन है इस मेंबर टास्क फोर्स के, तो आंसर आपका हो जाएगा इनका नाम है रणदीप सिंह जगपाल। क्या नाम है? रणदीप सिंह जगपाल, ठीक है। बाकी अदर यहाँ पे मेंबर्स आप देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आपको नोट करना है कि जो ये यहाँ पे आपका टास्क फोर्स बनाया गया है, इसका, इसको यहाँ पे बेसिकली बोला गया है कि एक मंथ के अंदर अंदर आपको यहाँ पे जो है इसकी रिपोर्ट सबमिट करनी है, ठीक है। Now next question है, which health insurance company recently in November has launched its new health insurance plan Health Supercharge to provide comprehensive coverage for individuals and families residing in a tier 1 to tier 4 location. तो यहाँ पे इनमें से कौन सी जनरल इंश्योरेंस कंपनी है आपकी, ठीक है, जिसने यहाँ पे जो है लॉन्च किया है नया हेल्थ इंश्योरेंस प्लान, ठीक है। तो आंसर आपका हो जाएगा it was launch by your Tata AIG general insurance, ठीक है। अब यहाँ पे दो प्लान अवेलेबिलिटी आपको मिल जाएगी, ठीक है, दो टाइप के प्लान मिल जाएंगे, वैल्यू प्लान और दूसरा है जियो प्लान। वैल्यू प्लान आपके लिए जो इंडिया के मेंबर्स हैं, जो इंडिया में रहते हैं बेसिकली उनके लिए है, वेयरस जो जियो प्लान है ये आपके मतलब लगभग सारी सिटीज़ के लिए है एक्सेप्ट मुंबई, न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, सूरत और बड़ौदा। तो इन सिटीज़ को छोड़ के बाकी जो आपके मेंबर्स हैं रहते हैं इंडिया में उनके लिए अवेलेबल है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे एज लिमिट जो है ज्वाइन करने की 91 डेज से 65 इयर्स तक है। पॉलिसी टेन्योर आपका 1 से 3 साल तक रहेगा। सम इंश्योर्ड ऑप्शन की बात करें तो ये आपका 5 लाख से 20 लाख तक रहेगा। वहीं पे आपका स्टैटिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं Tata AIG general insurance company की, तो ये आपका रहेगा MD and CEO Nilesh Garg हैं इस कंपनी के। और यहाँ पे अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो ये मुंबई महाराष्ट्र में लोकेटेड है, ठीक है। Now next is name the personality who won the 2023 United Nations High Commissioners for Refugee Nansen Refugee Award Global Laureate for championing the right to education while putting 1 lakh books in the hands of our displaced children and youth in Kenya. तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा ये अवार्ड दिया गया है 2023 का जो अवार्ड है ये दिया गया है अब्दुल्लाही मीरे को, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसकी अवार्ड सेरेमनी आपकी जो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई थी। इसके अलावा यहाँ पे रीजनल विनर्स भी जो थे वो यहाँ पे आपके अनाउंस किए गए थे, जो रहे हैं आपके Elizabeth Moren Barco from Colombia, then Asia Al Mashriqi from Yemen, Abdullah Habib Sahadzia Salim Khan Shahadiya, ठीक है, from the Asia Pacific region, then Lina Grok Grok Grochowska and Wladyslaw from Grochowska from Poland. ठीक है, ये आपको ध्यान में रखने हैं सारे ही नाम, थोड़े अटपटे से हैं बट याद तो करने पड़ेंगे, एग्जाम में पूछे जाते हैं ना। Now next यहाँ पे बात कर लेते हैं की पॉइंट की, जो हमने अभी अवार्ड पढ़ा UNHCR Nansen refugee award, इसको एस्टैब्लिश किया गया था आपका 1954 को। ठीक है, और 1954 में पहला अवार्ड यहाँ पे दिया गया था एलिना रूजवेल्ट को। ठीक है, जो फर्स्ट चेयर थी आपकी United Nation Human Right Commission की, and she was the first lady of a USA alongside the president Franklin D Roosevelt. ठीक है, वहीं पे अगर हम अवार्ड, इस अवार्ड के स्पॉन्सर की बात करें तो ये स्पॉन्सर आपके रहे हैं government of Norway, government of Switzerland, the city and canton of a Geneva and IKEA foundation. वहीं पे अगर यहाँ पे प्राइस की बात की जाए तो it was your 1 lakh US dollar. ठीक है, now static information की बात कर लेते हैं United Nation High Commissioner for Refugee की, तो इसके हाई कमिश्नर आपके रहे हैं फिलिपो, इनका नाम है फिलिपो ग्रैंडी एंड इसका हेडक्वार्टर आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। ठीक है, Now next is, name the personality who is recently in November appointed as a president of a Rural Marketing Association of India for 2023-2025. तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा that is Rural Marketing Association of India के आपके प्रेसिडेंट बनाए गए हैं पुनीत विद्यार्थी और इन्होंने रिप्लेस किया है बिस्वा, बिस्वावरण चक्रवर्ती को। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे अदर अपॉइंटमेंट्स भी हुए थे, जैसे वाइस प्रेसिडेंट को अपॉइंट किया गया था कुरम अक्सरी, इनका नाम है अस्करी। Then treasurer की बात करें, ट्रेजरर की, इनका नाम है Sandeep Bansal and secretary general, यहाँ पे जनरल सेक्रेटरी आपके हैं सनी वोरा। ठीक है, यहाँ पे आप जो है इमेज भी देख सकते हैं पुनीत विद्यार्थी जी की। ठीक है, now next आपका क्वेश्चन है, which company sign an MOU with the University of Sydney Infectious Disease Institute to collaborate on a vaccine research and development and infectious disease. तो इनमें से कौन सी कंपनी है जिनके साथ एमओयू साइन किया गया है University of Sydney Infectious Disease Institute द्वारा? तो आंसर आपका हो जाएगा option number C, that is Bharat Biotech International Limited. ये वही कंपनी है जिसने जो है कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बनाई थी, कोवैक्सीन, जिसे हम, जिस नाम से हम इस वैक्सीन को जानते हैं। ठीक है, now Bharat biotech international की बात करें तो इसके फाउंडर एंड एग्जीक्यूटिव चेयरमैन आपके हैं doctor Krishna M Ella and इसका हेडक्वार्टर कहाँ लोकेटेड है? ये लोकेटेड आपका हैदराबाद तेलंगाना में। ठीक है, Now next is, which team has recently in November won the 13th edition of a Hockey India Senior Men National Championship title 2023? तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा that is जो 13 एडिशन था आपका Hockey India Senior Men National Championship का, इसे जीता है आपके पंजाब की टीम ने। ठीक है, आंसर यहाँ पे आपका है ऑप्शन नंबर डी, पंजाब ने जो है हरियाणा को डिफीट किया था, मतलब फर्स्ट नंबर पे पंजाब था, सेकंड पे हरियाणा एंड थर्ड नंबर पे आपका था जो आपकी हॉकी टीम है तमिलनाडु की। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। थर्ड नंबर पे तमिलनाडु की आपकी टीम थी, ठीक है। अब यहाँ पे पंजाब ने जो है ये टाइटल जीता है एंड पंजाब टीम ने ये टाइटल जो है फोर्थ टाइम जीता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा 2022 में जो है किस आ, किस टीम ने जो है यहाँ पे इस टाइटल को जीता था, सीनियर मेन चैंपियनशिप टाइटल किसने जीता था, तो हरियाणा ने जीता था, हरियाणा डिफीट किया था आपका तमिलनाडु को, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे, ठीक है। Now next आपको क्वेश्चन है, the Canadian TV producer and puppeteer Marty Krofft recently in November passed away. In which year the Krofft brothers won Lifetime Achievement Emmy Award from the National Academy of Television Arts and Science? तो इन्हें जो है, ठीक है, जो क्रॉफ्ट ब्रदर्स हैं इनको यहाँ पे एमी अवार्ड दिया गया था 2018 में। तो आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, it is option number B. इसके साथ साथ यहाँ पे इन्हें हॉलीवुड वॉल ऑफ फेम जो अवार्ड है, world famous Hollywood walk of fame, ये दिया गया था 2020 में in recognition of their golden anniversary, ठीक है। Now next is, which of the following statement is incorrect with respect to the recently given cabinet approvals? तो इन मंथ ऑफ November बहुत सारे जो है यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल्स यहाँ पे दिए थे। तो पहला स्टेटमेंट जो है गो थ्रू करते हैं। The union cabinet has approved the terms of reference for the sixteenth finance commission whose recommendation span a five year period from first April 2025 to thirty first March 2030. Next statement है, the union cabinet also extended the Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana for five years till thirty first December till December 2028. Now next आपका स्टेटमेंट है, the union cabinet has approved the Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyay Maha Abhiyan which is PM Janman with a budget of rupees 24,104 crore. Now next statement है, the union cabinet also approved the central sector scheme with a outlay of rupees 1261 crore for providing drones to the 15,000 selected women self-help groups from 2024-25 to 2025-26 for providing rental services to the farmers for agriculture purpose. Next statement है, the Union Cabinet has approved the continuation of a fast track special court for the further 3 years, that is from 1st April 2023 to 31st March 2026 with a financial implication of rupees 1952.23 crore. अब यहाँ पे जो फास्ट ट्रैक कोर्ट की बात हो रही है ना, ये आपका पहले एक साल के लिए ही यहाँ पे बनाया गया था कि एक साल तक ही ये चलेगा, उसके बाद फिर एक्सटेंड करके इसे थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस तक रखा गया। अब इसे फिर से जो है एक्सटेंड कर दिया गया है तीन सालों के लिए, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। साथ में ही यहाँ पे जो बजट की बात की गई है इसमें से कुछ परसेंट आपका स्टेट देगा और कुछ देगा सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट का जो यहाँ पे शेयर होगा वो निर्भया फंड से जाएगा, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नाउ वापस क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, तो answer here is option number A. अब यहाँ पे करेक्शन क्या है कि जो फाइव ईयर का टर्म है ना, यहाँ पे जो फाइव ईयर का स्पैन है ये आपका फर्स्ट अप्रैल 2026 से स्टार्ट होएगा टिल the thirty first March 2031 तक, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, फाइन।
नाउ इसके अलावा अदर की पॉइंट्स यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पे पढ़ा कि यहाँ पे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जो है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है पाँच सालों तक, ठीक है। अब इस स्कीम में जो एक्सटेंशन यहाँ पे दिया गया है तो यहाँ पे फंड भी दिया जाएगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पे जो है 11.80 लाख करोड़ का यहाँ पे जो फंड दिया है on a food subsidies to provide free food grains, जैसे राइस, वीट, आपका ग्रेन्स, मिलेट्स हो गया, about to about 81.35 crore people, ठीक है। साथ में ही यहाँ पे स्टैटिक इन्फॉर्मेशन आपको पूछी जा सकती है कि जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है इसे लॉन्च कब किया गया था, 2020 में इसे लॉन्च किया गया था। और इसका मेन पर्पस क्या था कि monthly 5 KG of free food grains जो है लोगों को दिया जाए, बेनिफिशरीज को दिया जाए, ठीक है। नाउ यहाँ पे बात की गई थी प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान की, that is PM जनमन की यहाँ पे बात की गई थी कि इसके लिए 24,000 करोड़ का जो है बजट दिया गया है। अब यहाँ पे सेंट्रल और स्टेट का दोनों का शेयर यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ। सेंट्रल शेयर जो आपका रहेगा सेंट्रल गवर्नमेंट का 15,336 करोड़ का रहेगा, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट का यहाँ पे शेयर रहेगा 8,768 करोड़ का, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब ये जो स्कीम यहाँ पे अप्रूवल बेसिकली जो यूनियन कैबिनेट ने दिया है स्कीम के लिए, ये आपका 11 इंपॉर्टेंट एरियाज पे फोकस करेगा। यहाँ पे सारे एरियाज जो हैं वो मैंने मेंशन किए हैं, जैसे provision of a pakka houses, connecting roads, pipe water supply and community water supply. इसके बाद मोबाइल मेडिकल यूनिट्स आपके हो गए विद अ मेडिसिन कॉस्ट, फिर construction of hostel, vocational education and skilling, construction of anganwadi centres आप इस भी इसमें इंक्लूड किया गया है, फिर कंस्ट्रक्शन ऑफ मल्टीपर्पज सेंटर्स। तो बहुत सारे एरियाज इसमें कवर किए गए हैं इस स्कीम में। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी मिनिस्ट्रीज जो हैं उन, उनका भी यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट रहेगा, ठीक है। जैसे जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है ये यहाँ पे सेटअप करने वाले हैं आयुष वेलनेस सेंटर्स को। इसके अलावा जो ministry of skill development and entrepreneurship है ये मिनिस्ट्री बेसिकली यहाँ पे प्रोवाइड करेगी skill and vocational training for for tailored to needs the PVTGs in their habitation, multipurpose centers and hostels. Fine. Now next is identify the new life insurance plan that recently in November launched by the LIC, Life Insurance Corporation of India, with a lifetime guaranteed return. तो LIC ने यहाँ पे जो है इन मंथ ऑफ November एक आपका जो है नया प्लान जो है वो लॉन्च किया था। इस प्लान का नाम क्या था? It was जीवन उत्सव, ठीक है। आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? It is option number D, that is Jeevan Utsav. अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की, ठीक है। तो जो एलिजिबिलिटी आपकी रहेगी इस प्लान की, ये आपकी है 90 डेज से स्टार्ट है, 65, 90 days to 90 days and 65 years तक, ठीक है। देन प्रीमियम पेइंग टर्म्स आपका जो है वो 5 से 16 साल तक है। मिनिमम सम अश्योर्ड यहाँ पे आपका 5 लाख तक रख, रखा गया है। और मैक्सिमम प्रीमियम सीजिंग एज जो है ये कितनी है? It was 75 years. इसके अलावा मोड ऑफ इंस्टॉलमेंट पेमेंट जो है वो monthly, quarterly, half yearly and yearly आपका रखा गया है, ठीक है। बाकी अगर यहाँ पे फीचर्स की हम बात करें तो यहाँ पे दो पे आउट ऑप्शन आपके रखे गए हैं, एक तो रेगुलर इनकम बेनिफिट है, दूसरा फ्लेक्सी इनकम बेनिफिट रखा गया है, ठीक है। यहीं पे अगर डेथ बेनिफिट की बात की जाए तो डेथ बेनिफिट में यहाँ पे जो आपको जो टोटल प्रीमियम यहाँ पे मिलेगा वो 105% मिलेगा, ठीक है, इससे कम नहीं मिलेगा, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एलआईसी जो है यहाँ पे इंटरेस्ट पे करेगा ऑन एनी डिलेड और एक्यूमुलेटेड फ्लेक्सी इनकम बेनिफिट, जिसका रेट आपका रहेगा 5.5% का, ठीक है, ये याद रखना है। इसके अलावा जो पॉलिसी होल्डर है it can also withdraw up to a 75% of a balance accumulated flexi income benefits. तो ये आप सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें अगर तो एलआईसी के आपके यहाँ पे चेयरपर्सन कौन है ये पूछे जा सकते हैं, तो सिद्धार्थ मोहंती, ठीक है, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में, सभी को पता है, ठीक है। Now next is, as per the Organization of Economic Cooperation and Development, that is OECD, Economic Outlook, uh, Economic Outlook November 2023 titled Restore Growth, the real GDP growth of uh, India is expected to be at a dash in a financial year 2023-2024. तो यहाँ पे जो OECD है इन्होंने अपने इकोनॉमिक आउटलुक में यहाँ पे मेंशन किया है, इनकी जो फाइनेंशियल ईयर 2023-2024 की जीडीपी है वो यहाँ पे मेंशन की है, which was your 6.3%, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने जो है आपका जो फाइनेंशियल ईयर 2025 है इसके लिए भी यहाँ पे जो है इन्होंने हाईलाइट किया है जीडीपी which was 6.1%, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Now next is the C K Gopinath Nath who recently passed away was a director on a board of which bank. यहाँ पे आप सी के गोपीनाथ जी की फोटो देख सकते हो, ठीक है। ये जो है डायरेक्टर ऑन बोर्ड रहे थे इनमें से कौन से प्राइवेट बैंक के, तो आंसर आपका हो जाएगा it was your Dhanlaxmi bank, and Dhanlaxmi bank में ये मेजर शेयर होल्डर भी थे, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है। इसके अलावा he was also he was a former director of a Catholic Syrian Bank Limited which is your CSB bank, ठीक है, ये 2008 से 2016 तक यहाँ पे डायरेक्टर रहे थे, fine. Now next is, which state government signed a letter of intent with the Meta to elevate, elevate awareness about the online user safety and digital citizenship among students and educators? तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा कि रिसेंटली जो कर्नाटका गवर्नमेंट है उन्होंने यहाँ पे जो है लेटर ऑफ इंटेंट साइन किया है मेटा के साथ, ठीक है। अब इसमें जो यहाँ पे पार्टनरशिप की गई है, जो लेटर ऑफ इंटेंट साइन किया गया है, इसके अकॉर्डिंग जो कर्नाटका गवर्नमेंट है इनका प्लान क्या है, they will offer a training और training to the 1 lakh teachers and 10 lakh students in a digital safety and augmented reality या वर्चुअल रियलिटी जिसे आप बोलते हो बाय 2025, ठीक है।
Now next is the appointment committee of cabinet has appointed Atal Dulloo as a chief secretary of dash. तो अभी एसीसी जो आपकी अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट है, इन्होंने यहाँ पे चीफ सेक्रेटरी बनाए हैं जम्मू एंड कश्मीर के, जिनका नाम है अटल, इनका नाम है अटल डुल्लू, ठीक है। और इन्होंने सक्सीड किसे किया है, इन्होंने यहाँ पे रिप्लेस किया है अरुण कुमार मेहता को। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और ये जो है अटल डुल्लू जी की आपकी पिक है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपके कुछ सजेशन है तो आप हमें मेल कर सकते हो benchmarkstudy007@gmail.com पे, या फिर आप हमें कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। सो मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care, have a nice day and all the best for your preparations.